हेलो दोस्तों मेरा नाम है रेंजिन ठाकर और आप सबका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल ठाकर एंटर्टेन्मेंट में और साथे साथ आप सबका स्वागत है सूपर न्यूस के बीस्वे भाग में सो फिल्म सब आपका ज़्यादा टाइम बरबात ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं बस एक छोटे से इंट्रो के बाद वीडियो शुरू करने के पहले वीडियो के स्पॉंसर के बारे में थोड़ा जान लेते हैं जो कि है सूपर फैंडम तो super fandom एक ऐसा group है जिसमें बहुत सारे creators एक साथ मिलकर काम करते हैं सो दोस्तों पहली ख़बर निकल कर आती है राज कॉमिक से तो अब फाइनली राज कॉमिक का दो डिविजिन हो चुका है वैसे जिनने नहीं पता हूं है मैं बता दू तो पहला राज कॉमिक जा रहा है संजे गुपता की तरफ से और दूसरा राज कॉमिक गए मनोज गुपता के पास तो हाँ अब यह थोड़ा और confusing हो चुका है वैसे मैंने पहले भी बहुत से वीडियोज में बताया है कि राज कॉमिक का हाल पहले से बेकार ही होता जा रहा है वहीं राज कॉमिक्स भाई संजे गुपता राज कॉमिक्स भाई मनोज गुपता की दोनोनों अलग ही वेबसाइड भी बन चुकी है जिस पे रिसेंटली ही कॉमिक्स का रीप्रिंट किया जाएगा इन सबी पर आप सबके thoughts क्या हैं मुझे please comment section में जरूर बताए और अब reprints की बात करें दिया तो आते हैं Manoj Comics पर तो हाँ बहुत बीते समय पहले ही Manoj Comics ने भी हवलदार बहादुर नाम के comic book का reprint करवाया है जो कि 80's पर प्राज किया करता था बच्चों के मन के अंदर तो आप सबके क्या thoughts है प्लीज बताइए तो दूस्तों अगला न्यूज है जैक स्नेडर की जस्टीस लीग मूवी से तो देखो अभी रिसेंटली हमें पता चला कि इसका ट्रेलर आया था और मैंने इस पर एक रिव्यू भी बनाया हुआ है जो कि आप देख सकते हो जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो इसका रेटिंग गन्फर्म हो गया है जो कि 18 प्लस आर रेटेड मूवी है और भाई जब से जोकर का वो ला इन वी लिव इन सोसाइटी अप लोगों के सामने है तब से इस पर बहुत सारे मेम्स भी बनाये जा रहे है तो दोस्तों कुछी दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो के दौरान बताया था कि Captain America अगर रिटन होने वाला है तो अब वो हो सकता है डॉक्टर से इन नी मल्टिवर्स ऑफ मैड डेस में देखने को मिल जाए तो भाई अगला एक रूमर निगल कर आया है जो कि Bollywood में एक Phantom नाम की मूवी बनने वाली है तो देखो इस रूमर में कितनी सचाई है और कितना जूट है ये रूमर मैं अभी नहीं बताऊंगा तो इस पर भी आप अभी तो यकिन मत ही करना तो अब रूमर की बात कर ही लिए तो आते हैं Tom Holland पर तो रिसेंटली उन्होंने Spider-Man 3 का टाइटल कंफर्म किया अब पता नहीं इसमें से रियल टाइटल कौन सा है दोस्तो अब बढ़ते हैं Wanda Vision पर जो कि Disney Plus पर सबसे जादा सर्च के जाने वाला शो बन चुका है Marvel Studios का तो बहुत से रूमर्स थे कि इसमें Mephisto नाम का एक Devil Villain देखने को मिलने वाला है जो कि अभी तक तो confirm नहीं हुआ है और देखते हैं आने वाले episodes में इस पर क्या review देखते हैं वैसे बहुत से फैंस का मानना भी यही है कि इस शो में हम लोग को Mephisto विलन देखने को मिलेगा ही क्योंकि बहुत टाइम से ये रूमर आ रहे है कि NCU में Mephisto की एंट्री होने वाली है और comic books में अगर आपको नोटिस किया होगा तो उसका first appearance एक B के रूप में हुआ था जो कि हमें last episode में अलरी देखने को मिल गया है तो भाई जैसा कि Raj Comics बहुत टाइम से नागराज की movie बनाने को लेके Bollywood पर सारे directors पर फोर्स कर रहे तो वहीं internet पे fans ने एक fan art रिलीस किया जिसमें हमें नील नितिन मुकेश as नागराज देखने को मिले इस पर आपके क्या thoughts हैं बताना जरूर तो भाई हाली में ही confirm कर दिया गया कि फोर फोर में में मियोर ने written होता हुआ दिखेगा और ये खबर किसी और ने ने बलकि Chris Hemsworth के body double ने दिखेगा अब बढ़ते हैं movie black video पर तो recently ही rumors आ रहे थे कि ये movie डिले हो सकती है जिसका release जो डभी 9th May 2022 तो भाई recently ही graphic novel की youtube channel है जो की especially Indian comics बनाने को लेके popular है उन्हें है recently ही Chris 3 का comic version रिडी किया है जो की काफी अच्छा है और link आपको description में मिल जाए को उस वीडियो का तो आप देख सकते हो तो recently interview आया था कि Chris 3 का promotion के time से कि Ritik Roshan ने गहा था Shakti Maan अज भी इंडिया का superhero है तो वहीं आने वाले time पे हमें Chris 4 और 5 ही देखने को मिलने वाली है जो की में recording आने वाले इसका 4th part 2024 में और शायद 5th part 2026 में भाई वहीं पर Sony सब वालों ने hero नाम का show release किया है जो की काफी अच्छा है काफी अच्छा है और इसमें अभी finally villain reveal होने वाला है जो देखते हैं तो यार देखो काफी टाइम पहले से ये rumor आ रहा था कि Craven पर एक movie बनने वाली है जो की Sony स्टूडियोज ही बना रहा है और finally एक rumor बहुत ही ज़ादा तगड़ी निकल कर आई है कि Keanu Reeves इस movie में Craven का role कर सकते है अब ये Sony pictures वालों ने बताया था कि उनको confirmation दे दी गई है तो भाई देखते हैं आने वाले टाइम पर क्या सच होता है और क्या जूट तो मैं तो बहुत ज़ादा एक्साइटेड उस movie के लिए आप कितने एक्साइटेड हो comment section में बताना तो हाँ इस question का answer मैं इस video में ही दे देता हूँ जो कि में को Instagram पे काफी बार पूशा गया है कि HBO Max इंडिया में कैसे release होगा तो देखो HBO Max नहीं इंडिया में HBO GO रिलीज होगा जिस पर हमें Zack Snyder का justice देखने को मिलेगा तो recently मुकेश खन्ना के YouTube चैनल यानि की भीश में इंटरनाशनल पर दिव मुकेश खन्ना शो के एक एपिसोड में उन्होंने एक पुराने आक्टर को लेकर आए हैं जो की अल्रेड़ी प्ले कर चुके हैं जैकॉल तो भाई पर्सनली इस टोबिक पे तो मैं एक डीटेल वीडियो बनाना चाहता हूं लेकिन वो डिपेंड करेगा इस वीडियो के रिस्मांस पर अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा